अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK students guider में। तो आज का ये वीडियो यहाँ पर JkBose के 12th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। तो जैसे कि आप सबको पता है कल एनवायरनमेंट साइंस का यहाँ पर एग्जाम होने वाला है। तो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा आपने लास्ट आवर में प्रिपेयर कैसे करना है एंड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने आपके लिए रखे हैं, वो भी मैं आपको दे दूंगा। साथ ही मैं यहाँ पर आपका पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है वो भी दिखाऊंगा एंड यहाँ पर जो है एक ट्रिक बताऊंगा, आपको कुछ चैप्टर्स पढ़ने हैं, आप इजीली पास हो जाओगे। क्या कुछ पढ़ना है सब कुछ डिटेल में समझाऊंगा, उसके लिए आपने मेरा ये वाला वीडियो एंड तक जरूर देखना पड़ेगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन को ऑन करके रखें, आपके रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। अगर Whatsap Group ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर आप ज्वाइन करना। वहां पर मैं important notifications plus study material share करता रहता हूं, ज्वाइन जरूर करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर मॉडल पेपर दिखाऊंगा, पेपर पैटर्न किस तरीके से आने वाला है, उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड ट्रिक वगैरह। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मॉडल पेपर, पहले subject environment science, maximum marks 70, बाकी 30 मार्क्स आपका यहाँ पर प्रैक्टिकल होता है जो आपका स्कूल खुद लेता है। 70 मार्क्स में से आपने 25 मार्क्स करने, तब जाके आपका यहाँ पर एनवायरनमेंट साइंस जो है वो पास होगा। 25 मार्क्स किस तरीके से करने हैं वो वीडियो के आगे मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहले कुछ general instructions, all questions are compulsory, सभी क्वेश्चंस आपको कंपलसरी करने होंगे। क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर 8 तक होंगे objective and multiple choice based questions 1 marks वाले। उसके बाद यहाँ पर जो है क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर क्वेश्चन नंबर 18 तक होंगे very short answer type questions 2 marks वाले। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 से लेकर क्वेश्चन नंबर 27 तक होंगे short answer type questions 3 marks वाले। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 28 से लेकर क्वेश्चन नंबर 30 तक होंगे long answer type questions 5 marks वाले विद इंटरनल चॉइस, यानी आर चॉइस भी दे दी जाएगी। किस तरीके से दे दी जाएगी वो वीडियो के आगे मैं बताऊंगा। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हो सेक्शन ए जो होगा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस जो होंगे 8 क्वेश्चंस होंगे सेक्शन ए से, 1 मार्क्स वाले हो गए यहाँ पर 8 मार्क्स आपको सेक्शन ए से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 1 किस तरीके से आपको पूछा जाएगा, क्वेश्चन नंबर 2 किसी की डेफिनेशन पूछी जाएगी, क्वेश्चन नंबर 3 भी किसी की डेफिनेशन पूछी जाएगी। तो यहाँ, यहाँ पर जो है एमसीक्यू भी आ सकता है। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो किस तरीके से 1 मार्क्स वाले क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो 8 क्वेश्चन होंगे टोटल यहाँ पर सेक्शन ए से। तो उसके बाद सेक्शन बी आपको पूछा जाएगा very short answer type questions, 10 questions होंगे 2 मार्क्स वाले, तो हो गए यहाँ पर 20 मार्क्स आपके सेक्शन बी से। तो उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सेक्शन बी में किस तरीके से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, question number 9, question number 10, 11, 12, 13, 14, 15, इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर ये 2 मार्क्स वाले क्वेश्चन होंगे सेक्शन बी से। उसके बाद सेक्शन सी यहाँ पर आप देख सकते हो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर जो है 3 मार्क्स वाले क्वेश्चन होंगे, 9 क्वेश्चन होंगे टोटल, हो गए 27 मार्क्स आपके यहाँ पर जो है सेक्शन सी से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 3 मार्क्स वाले क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाएंगे, क्वेश्चन नंबर 19, 20, 21, 22, तो यहाँ पर आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर 27 को आर चॉइस दे दी जाएगी। तो इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो section D long answer type questions, 3 questions आपको पूछे जाएंगे, 5 मार्क्स वाले हो गए 15 मार्क्स आपके यहाँ पर सेक्शन डी से।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 28 का भी आर चॉइस दे दिया जाएगा, क्वेश्चन नंबर 29 का भी आर चॉइस और क्वेश्चन नंबर 30 का भी यहाँ पर आपको आर चॉइस दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने है ये फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन यहाँ पर होंगे सेक्शन डी से। तो ये आपका पेपर पैटर्न था। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड ट्रिक वगैरह बताऊंगा। अब यहाँ पर पहले ट्रिक बताता हूँ, उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड पर बताता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो स्टूडेंट्स बिल्कुल पास ही होना चाहते हैं, 25 मार्क्स टू 30 मार्क्स तक लाना चाहते हैं, जो स्टूडेंट्स बोल रहे हैं हम पास ही होना चाहते हैं, तो किस तरीके से पास करना है। बाकी जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी सिलेबस कवर किया होगा तो उनको ज़रूरत नहीं है। जो स्टूडेंट्स सिर्फ पास ही होना चाहते हैं, देखो यहाँ पर आपके सभी यूनिट्स टेन टेन मार्क्स के हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। तो आपके टोटल यहाँ पर जो है ट्वेंटी फाइव मार्क्स जो है पास है। तो आप उन्हें किस तरीके से पढ़ना है वो देखो। तो यहाँ पर आपके सामने है यूनिट फर्स्ट टेन मार्क्स का है, हो गया यहाँ पर दस मार्क्स। अगर आप तीन यूनिट्स कवर करोगे ना, for example first second third, या यहाँ पर जो है थर्ड फोर्थ फिफ्थ, तीन यूनिट आपको सिर्फ कवर करने हैं। थ्री यूनिट्स कवर करो, दस दस हो गए बीस और दस हो गए तीस, तो ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपके पास हैं, तो आप इजीली पास हो जाओगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो यूनिट फर्स्ट है एयर एंड नॉइज़ पोल्यूशन, आप यहाँ पर आप देख सकते हो एयर पोल्यूशन, उसके सोर्सेज क्या है एंड इसके टाइप्स क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हो impact of air pollution on environment क्या है, सब कुछ यहाँ पर आपको दिया हुआ है। ये यहाँ पर देखो आपका ईजिली यहाँ पर एनवायरनमेंट साइंस पास है। एक तो ये ईजी है, दूसरा जो है हमारे एनवायरनमेंट के बारे में पूछा जाता है, तो ईजी आपका यहाँ पर जो है हो जाएगा। सिर्फ आपको तीन यूनिट्स कवर, जो भी तीन यूनिट्स आपको ईजी लगे वो कवर कर लो, आपका यहाँ पर जो है पास हो जाएगा। ये सिंपल ट्रिक थी। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखो, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है यहाँ पर ट्वेल्थ क्लास, इनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर आपको मॉडल पेपर एंड इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की PDF फाइल डाउनलोड करनी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। एंड यहाँ पर जो है इन क्वेश्चंस को इजीली देख सकते हो। इन क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से याद करना है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, ये बिल्कुल आपके एग्जाम में आ सकते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है आप सभी के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपके सामने है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। PDF फाइल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हो। अब इस वीडियो को बाकी फ्रेंड्स तक भी पहुंचा दो ताकि उनको भी इसके बारे में पता चले। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।